श्री राधे। जय श्री कृष्ण। बोल वल्लभाधीश की जय। गुसाई जी परम दयालु की जय। श्याम सुंदर श्री यमुने महारानी की जय। चौरासी Vaishnava Varta, षष्ठ दिवस, माने तो भाग छह। कृष्णदास मेघन की वार्ता चल रही है, सो चतुर्थ वार्ता प्रारंभ करें हैं। बहुर मार्ग हृदयारूढ़ भये, पाछे कदाचित गोप्य वार्ता हो सो सबन के आगे कहें। तब काहू वैष्णव ने श्री आचार्य जी से कही, जो महाराज कृष्णदास गोप्य वार्ता सबन के आगे कहते। तब श्री आचार्य जी ने कृष्णदास से पूछी, जो तू गोप्य वार्ता सबन के आगे क्यों कहते? तब कृष्णदास ने कहो, जो महाराज आप उन्हीं से पूछिए जो मैंने कहा कहो है। तब उन वैष्णव सो श्री आचार्य जी ने पूछी, जो तुमसो इन कृष्णदास ने कहा वार्ता कही? तब उन वैष्णव ने कहो, जो महाराज हमको तो कछु सुध रही नहीं। तब श्री आचार्य जी मुस्काए के चुप कर रहे। भाव प्रकाश, मार्ग हृदयारूढ़ भयो, सो रस के भरते रहो न जाए। सो रहस्य वार्ता वैष्णव सो करे, ताते यह जताए कृष्णदास अपने अनुभव करण अर्थ कहते, परंतु पात्र बिना रस ठहरे नहीं। ताते वैष्णव ने कही, कछु सुध रही नहीं। और कृष्णदास की कछु दामोदर दास ते उतरती दशा, जो कहे बिना रहो न जातो, यह दो भाव जताए। वार्ता प्रसंग पांच। और एक समय श्री आचार्य जी से कृष्णदास ने प्रश्न पूछो, जो महाराज श्री ठाकुर जी को प्रिय वस्तु कहा है? ताको प्रति उत्तर श्री आचार्य जी कहते हैं, जो श्री ठाकुर जी उत्तम ते उत्तम वस्तु के भोक्ता हैं, परंतु गोरस अति प्रिय है। गोरस शब्देन वाणी कहियत है, ताको भाव अनिवर्चनीय है और सबन ते भक्त को स्नेहमय प्रभाव अति प्रिय है, जाते भक्तवत्सल कहावत है। तब कृष्णदास ने फिर पूछी, जो श्री ठाकुर जी को अप्रिय वस्तु कहा है? तब श्री आचार्य जी ने कहो, जो श्री ठाकुर जी को धुआं समान अप्रिय और नाही है, ताहू ते अप्रिय श्री ठाकुर जी को भक्त को द्वेषी है। गोरस सो वैष्णव को स्नेह परस्पर।
और वैष्णव को क्लेश सो धुआं। जहाँ स्नेह तहां श्री ठाकुर जी पधारे जानिए, जहाँ क्लेश तहां ते श्री ठाकुर जी दूर जानिए। फिर कृष्णदास ने प्रश्न पूछो जो महाराज श्री रघुनाथ जी संपूर्ण सृष्टि को लेके सुधाम पधारे और राजा दशरथ को स्वर्ग दियो, सो काहे ते? ताको प्रति उत्तर श्री आचार्य जी कहें जो श्री रघुनाथ जी तो परम दयाल है, ताते स्वर्ग दीनो, नातर स्वर्ग की हु योग्यता राजा दशरथ को नाही हती। काहे ते जो अपनो वचन सत्य करवे को श्री रामचंद्र जी को वनवास पठाए, ऐसो कर्म कियो। भाव प्रकाश। यह प्रश्न हीनाधिकारी को है, काहे ते साक्षात पुरुषोत्तम की लीला में मन बाहर करे यह प्रश्न कहा। या में यह जताए कृष्णदास को अभी मानसी सा परामता, यह फल नाय भयो। तब कृष्णदास के समाधान के अर्थ आप कहे जो रामचंद्र जी दयाल हैं। यह कहे आपने मार्ग को सिद्धांत जताए जो अपने हठ धर्म कर धर्मी को धर्मी जो श्री ठाकुर जी तिनको श्रम करावे तो हीन फल धर्म को स्वर्ग ही मिले, श्री ठाकुर जी को फल ना मिले। वार्ता प्रसंग छह। और एक समय श्री आचार्य जी सो कृष्णदास ने फिर प्रश्न पूछो जो भक्त होए के श्री ठाकुर जी की लीला को भेद नहीं जानत सो काहे थे? तब श्री आचार्य जी ने कहो जो ये विधि पूर्वक समर्पण जो कहो है त्यो नाही करत। विधि सो समर्पण पदार्थ को ज्ञान नहीं, अहंता ममता अपनी सत्ता अहंकार को समर्पण जो सब दास भयो, जो अब दास भयो, प्रभु आधीन हो, प्रभु करे सो सर्वोपरि सिद्धांत है। यह भेद अपने में नहीं और अपनी योग्यता मानी भगवदीय को संग नहीं करते हैं, ताते योग्यता माने तब प्रभु अप्रसन्न हो जाते हैं। यह मार्ग दैन्य को है सो दैन्य नहीं है। इत्यादि अंतरायते अपनो स्वरूप और भगवदीय को स्वरूप श्री ठाकुर जी को स्वरूप नहीं जानते हैं और भगवत भक्त को संग करें तो श्री ठाकुर जी की लीला को भेद जाने, सो तो योग्यता समझ नहीं करते हैं और जो कछु करते हैं सो अंतःकरण पूर्वक नहीं करते हैं, ताते श्री ठाकुर जी को स्वरूप और लीला को भेद नहीं जानते हैं। उत्तम भक्त को संग करें, श्री भागवत श्री सुबोधनी जी आदि ग्रंथ को अहर्निश अवगाहन करें, तब भगवत भाव उत्पन्न होए। श्री ठाकुर जी ब्रजभक्तन के विषय सदैव रहते हैं, तहाँ सेवा करके वधे हैं, तहाँ एतन मार्गीय वैष्णवता के हृदय में श्री ठाकुर जी विराजत हैं, ताको संग करनो। तहाँ गज्जन धावन आदि वैष्णवन को दृष्टांत दीनो। जिन जिन ने भावपूर्वक सेवा करी तिन तिन के सकल मनोरथ सिद्ध भये। जाते लीलास्त ब्रजभक्तन के भाव को विचार करनो। सो जो वैष्णव श्री ठाकुर जी को स्वरूप जानत हैं, तिनको स्वरूप अलौकिक दृष्टि सो जानो जाए। जो आज्ञा होए सो जाने। जो वैष्णव श्री ठाकुर जी को जानत हैं, सो जो कछु काज करत है, सो श्री ठाकुर जी के अर्थ करत है और श्री ठाकुर जी विषय विरह ताप भाव करत हैं, अपने स्वदोष को विचार करत हैं। ऐसे जीव अपने स्वरूप विचारे जो हो कौन हो, पहले कहा हतो, भगवत संबंध किए ते हो कौन है गयो, अब मोको कहा कर्तव्य है। रात्रि दिवस ऐसे विचार करत रहे, तब अपनो सर्वस्व तब अपनो स्वरूप जाने। ये प्रागट्य श्री ब्रज भक्तन के अर्थ है। ताते उत्तम संग होए तो एतन मार्गीय ठाकुर को जाने। और शास्त्र पुराण अनेक इतिहास हैं, ताते ब्रजराज के घर प्रगटे सो स्वरूप जानो न जाए। ये ठाकुर तो तभी जाने जाए जब भगवत भक्त को संग करे। सेवा को प्रकार एतन मार्गीय वैष्णव जानत हैं, तिन सो मिल भाव पूछ के सेवा करनी, तब भगवत भाव उत्पन्न होई। श्री ठाकुर जी की लीला को सब भेद जाने। वार्ता प्रसंग सात। और एक समय श्री आचार्य जी श्री बद्रीनाथ जी के मंदिर पांव धारे, तब वेदव्यास जी साथ है। तब श्री आचार्य जी वेदव्यास जी से पूछी, जो भ्रमर गीत के अध्याय में उद्धव को ब्रजभक्त पास पठाए ता प्रसंग में आधो श्लोक घटत है। तब वेदव्यास जी ने अर्ध श्लोक कहो, सो श्लोक आत्मतत्वात् भक्तस्य भक्तवश्यत्वात् सत्यवक्तात् वात स्वभावतः। सो याकी टीका श्री आचार्य जी ने पहले ही की नहीं। सो सुन के वेदव्यास जी कहे जो तुम धन्य हो। ता पाछे श्री आचार्य जी महाप्रभु श्री बद्रीनाथ जी के मंदिर में पधारे। ता दिन बामन द्वादशी अति ता दिन श्री आचार्य जी व्रत करते। सो फलाहार व्यास जी हु ढूंढे और कृष्णदास हु ढूंढे, परंतु मिलो नहीं। तब बद्रीनाथ जी ने श्री आचार्य जी से कहो, जो मैंने फलाहार को सर्वत्र खोज कियो पर पावत नहीं, ताते तुम रसोई करके श्री ठाकुर जी को भोग समर्प के भोजन करो। तब श्री आचार्य जी विचारे, जो श्री ठाकुर जी की इच्छा ऐसी ही दीसत है। इतने में कृष्णदास ने आए के कहो, जो महाराज यहाँ कछु फलाहार पाइयत नहीं। तब वेदव्यास जी द्वारा श्री ठाकुर जी ने कही, जो सामग्री कर भोजन करो, उत्सवांते चपारणा यहू वचन है। तापाछ श्री आचार्य जी आप रसोई करके श्री ठाकुर जी को भोग समर्प के आप भोजन कियो। पाछे तादिन ते बावन द्वादशी के दिना व्रत न करते। पाछे श्री आचार्य जी श्री बद्रीनाथ जी ते विदा होए के श्री कृष्णदास को साथ लेके पधारे।
भाव प्रकाश, फलाहार ना मिलो। ताको प्रयोजन यह जो श्री आचार्य जी चाहे सो सब ही मिले। व्यास जी कृष्णदास सारे के ढूंढन हारे सो फलाहार याते न मिलो। जो श्री आचार्य जी के मन में सामग्री उत्सव की करनी, ऊपर ते मर्यादा राखवे के लिए फलाहार की कही, सो फलाहार ना मिलो। ताते वेद व्यास जी द्वारा श्री ठाकुर जी ने कहवाई। ताते श्री गुसाई जी ने साथ लाल जी में बड़े घर प्रथम पुत्र श्री गिरधर जी के घर यह रीत राखी, उपवास और ठौर उत्सवांते चपारणा। श्री ठाकुर जी सब सामग्री आरोग्य। वार्ता प्रसंग आठ। पाछे श्री आचार्य जी ने जब आसुर व्यामोह लीला करी तब कृष्णदास ने हूँ विप्रयोग कर देह को त्याग कियो। यहाँ कृष्णदास जी की वार्ता पूर्ण होए या त्यागे चौरासी Vaishnava Varta कल श्रवण करेंगे। सब भक्तन को वैष्णवन को जय श्री कृष्ण, जय श्री राधे। यहाँ विश्राम करें हैं।